नमस्कार मैं हूँ ससी आये जरगां की टॉप 25 पर्मोख खबर जानते हैं लद्दाख में चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारत सरकार ने भारतिये सिना को उपकरण और हांथियार की खरिदाली के लिए 2290 को रुपए की रकम की मंजूरी दी है राक्षा मंत्राले ने सोमवार को बताया कि राक्षा अधिगरान परिशत ने भारतिये सिस्टरबलो को विभीन आवसक उपकारनों के लिए पुझी अधिगरान के प्रस्तावों का मंजूरी दी है जिसकी अनुमानित लागत 2290 को रुपए है मंत्राला की ओर से बताया गया कि इस अवंटन रासी से घरली उद्यों के साथ साथ विदेशी विक्रतावों से भी खरिदारी की जा सकती है पसुओं में हो रहे लंफी स्कीन डिजिज को लेकर सरकार ने जीले को किया अलट पसुपलन विभाग ने लंफी स्कीन डिजिज को लेकर सभी जीले को अलट किया है इसे लेकर एडवाईजिरी भी जारी की गई है बता देगी सोसल मीडिया और मध्यमों से राजे के कई जीलों में इस बीमारी के पटकोप की जनकारी मिलने के बाद अलट किया गया बिभाग की निदेशक नैसी सहाय ने सभी जीला पसुपलन पताधिकारी को इस बीमारी को लेकर सरकार की गाईडलाइन को पलन करने को कहा है सिक्छा मंत्री के तवियत बिगणने पर रिम्स में भरती जाक्ण के सिक्छा मंत्री जगनात मतों की अचानक तवियत बिगण गई उन्हें रिम्स में भरती कराया गया वे बोकारों में थे बताया जा रहा है कि उन्हें खासी की सिकायत थी बोकारों में उनकी कुरोना जाच कराई गई जो कुरोना की पुष्टी हुई सी एस डाक्टर असोक कुमार पाठक ने इसकी पुष्टी की है बताव देगे जर्कन की सिख्छा मत्री जर्कनात मतों की तवियत अचानक खराब हो गई इसके बाद उन्हें राची के रिंश में भरती कराया गया जर्कन में 508 ने संक्रमितों के पुष्टी हुई जो जम सेथ पूर से 301, बोकारों से 20, 142, देवघर 26, धनबा 57, दूमका 12, गढवा 5, गिरीडी 9, गोड़ा 89 गुमला 14, हजारे बाग 56, जामतरा दो, खुटी 50, कोडारमा 114, लातेहर 3, लोहरदागा 149, पाकुर साथ, पलामू 24, रामगर 34, राची 286, साहेवगा 30, सराय केला 85, सिम्डेगा 56, पच्छमी सिम्वम 87 मिले है जारखन में कूल संक्रामितो के संख्या 81 या 417 है, जबकि 69, 603 लोग श्वस्त हुए, और 689 की मिले भारत में कूल संक्रामितो के संख्या 11, 47, 499 गया बारत में नाएक केस 79, 63, unterwegs मिले है, जबकि 85, 59, स्वस्त भी हुए है ज्यारखन में सोमवार को 9 किमाथ हुई है जो जम सेथपूर से 4 राची से 2 गड़वा गिरीडी वा पाच्छमी सिमाथ से 1-1 किमाथ हुई है सोमवार को 1806 संक्रमी स्वस्थ हुए है स्वस्थ मरीज इस परकार है राची 696, बोकारो 93, देवघर 49, धनवाद 90, दुमका 51, जमसेथपूर 157, गड़वा 29, गिरीडी दो, गोड़ा 37, गूमला 35, हजारीबाग चववा जामतरा सोला खुटी 1, कोडरमा 165, लाच्तेहार 42, लोजदागा 18, पलामू 38, रामगण 50, साहेवगा 43, सराइक लाच्यासर, श्रिम्डेगा 31, पाच्यमी स्वस्थ हुए है कुरोना जाच मातर 550 रुपे में सचीव जाखन में कुरोना वाइरस के संक्रमन की जाच की दरों में भारी कटोती की गई है, राजे की हमन्द सुरेन सरकार ने रैपिट एंटिजन टेस्ट कीट से जाच की दर 550 रुपे ताय कर दी है इससे ज़्यादा पैसा लेने पर जाच करने वाले परियोग साला के खिलाप सक्स्त करवाई की जाएगी सुआच चिकित्सा सिक्षा एवं परिवार कलयान विभाग ने सो मुआर को इस समन्द में आदेश जारी कर दिया है पारा सिक्षक मौत पर 5 लाग, रिटार्मेंट पर 3 लाग समगर सिक्षा अभियान के तहट कारेरत राजे के पारा सिक्षक, बियारपी, सियारपी और कस्तूरबा गांधी बाइलका विद्यालों के सिक्षको और कर्मियों का कारेकाल के दोरान निदान होने पर उनके आश्रीत को 5 लाग रुपए मिलेंगे जार्खन सिक्षा परिज़ना दोरा इसके लिए बनाये गए कल्यान कोस का ट्राप आउट फाइनल कर लिया गया है राशन कार्ड के लिए अमतिम मौका 30 तक करे आवेदन राशन कार्ड बनवाने के लिए 30 सितमद 2020 आखरी तारिक है अउनलाइन या ओफलाइन दुरों माध्यमों से आवेदन कर सकते हैं बता दे कि खाद सरोजनिक वित्रन और उभोकता मामला विभाग द्वारा 15 नोमबर से जाकन राज खाद सुरक्षा योजना की सुरुवात की जा रही है इसके तहत गरीब लोगों को सबसीडरी वाले 5 किलोगराम खाद्यान हर मा एक रुपे प्रतिक किलोगराम के दर्थे दिये जाएंगे राची से हबडा दिल्ली जयनगर पटना दुमका के लिए खुलेगी ट्रेन कुरोना वारस की वज़ा से जारी लोकडाउन के दर्थे आने वाले तेवहार के मदनेजर राची से कई जग हो के लिए एक साथ ट्रेन सुरू होने जा रही है बता दे कि राची से कुलकत्ता, राची से नई दिल्ली, राची से जयनगर पटना और दुमका के लिए सिग रही ट्रेन से वाय सुरू की जाएगी सुत्रों की मानने तो हटिया हावडा एक्सप्रेस राची दिल्ली गरीव रथ एक्सप्रेस राची जयनगर एक्सप्रेस राची पत्ना सताब्दी एक्सप्रेस राची दुमका इंटर सिटी एक्सप्रेस का परिचालन शुरू होगा गाउं के लोगों में एंटी बोडी ज्यादा ग्रामिन लोग पलाजमा देने में आगे राज्य में बिना लक्षन वाले मरीज की संख्या ज्यादा है वहीं गाउं की तुनला में सहरी छेत्र में लक्षन वाले मरीज की संख्या ज्यादा है बता दे कि कुरोना से स्वस्थ होने के बाद सहरी छेतर की तुनला में ग्रामी छेतर के लोग पलाजमा देने के लिए ज्यादा उप्यूक्त पाए जा रहे हैं सहरी छेतर के ज्यादा तर लोग अनफिट हो रहे हैं बिसे सगयों की माने तो ऐसा एमिनिटी के करान हो रहा है आदिवासी बहूलिय छेत्र से आने वाले लोग में एंटिबोडी ज्यादा मिल रही है तबलीगी जमात से जुड़े 17 विदेसी रहा है कुरोना संक्रमन फ्यलाने के मामले में आरोपी तबलीगी जमात के 17 विदेसी समेत 18 लोगों को सिविल कोट से बड़ी रहात मिली है सिविल कोट ने तबलीगी जमात के 17 विदेसी सहीत 18 लोगों को रहा कर दिया है बता दे कि आदालत ने तबलीगी जमात के लोगों को सरकारी आदेस नम मान ने सहीद छोटे मोटे आरोप में दोसी पाया जिसे 22 से रुपे जुर्माना जमा कर रिहा करने का आदेस देते हुए केस को खत्म कर दिया है मंदेगा कारियों को समय से पुर्ण करे खोटी उपायुक ते खोटी जिला समन्वे समीति की बैठक सोमवार को समानाले सभागार में आयोजित की गई अध्यक्सता करते हुए उपायुक ससी रंजन ने विभीन विशवय पर विस्तार्थे चर्चा की उन्होंने पर्योजना निदेशक को निदेश दिया कि मंदेगा के तवाद सभी कारियों को समय से पुर्ण करे साथी उन्होंने कहा कि मंदेगा के तवाद संचाली सभी कल्यनकारी योजिनाओं को सफल बनाना हमारी प्रत्मिक्ता होनी चाहिए किसान बिल के बिरोध में कांग्रेसियों ने दिया धरना केंदर सरकार द्वारा लागू किये गए किसान बिल का कांग्रेस पार्टी ने बिरोध कर रही है सोम वार को ज हर्खन कंग्रेस ने बील के बिरोध में राची के मोरबादी में परतर संद किया इस दोरान कंग्रेस के विधायक मंत्री संसद वा और नेता कर्यकरता मुजूद रहे बता दे कि इसके बाद कांग्रेसियों ने रेली निकाल कर नारे लगाते हुए बिरोज जताया बाद में कांग्रेस के कुछ वरिष्ट नेता ने राजेपाल से मिलकर उन्हें ग्यापन भी सोपा है सरकार सुप्रीम कोट में जल्द अपील करे सरना धर्मगुरू तिगा अनुशुची जीला की रद हुई निकाल से परवावी सिक्षकों ने सोमवार को सरना धर्मगुरू बंधन तिगा से मुलकात की उन्होंने अपनी परसानियों से धर्मगुरू को अउगत कराया बंधन तिगा ने कहा कि नियोजन नीती 2016 को मानने उच नियाले द्वारा औसमयदानिक मानते हुए तेरा अनुशुची जीलों के नियुक्ति रद करने का फैसला दिया गया इसके बिरूद जार्खन सरकार को बिना देर किये सुप्रीम कोट जाना चाहिए जार्खन में घार जमीन की रजिस्टरी मांगी होगी जार्खन में घार जमीन की खरीद बीक्री मांगी होगी जार्खन सरकार ने स्टांप ड्यूटी दो फिस्दी बढ़ाने पर प्रस्तावनाय सीरे से केंदर सरकार को भेजा है बता दे कि केंद्रे की हरी जंडी के बाद स्टांप ड्यूटी परिसंपती के मुल यह की 6 पिसदी हो जाएगी फिलाल यह 4 पिसदी है पलामू में साथ निजी क्लिनिक को किया गया सील प्रसिक्षुक आईएस दिली प्रताप सिंग सेखावत ने सोमर को पलामू के मेदनी राय मेडिकल कॉलेज एवम हस्पिटल के समीप शापेमारी की उनके साथ सीविल सर्जन डाक्टर जॉन ओफ केनेडी एवम मेडिकल सुपरिडेंड डाक्टर केन जहाँ भी थे बतादे की छापेमारी के दवरान मेदनी राय मेडिकल कॉलेज एवम हस्पिटल के 500 मिटर के दारे में निजी क्लीनिक संचालक करने वाले वो खिलाप करवाई की गई इस दरण साथ निजी क्लीनिक को सिल किया गया जबकि 6 लोगों को हिरासत में लिया गया है कोडारमा उपायूक्त ने पेजल आपूर्ति की समस्या को लेकर बैठक की कोडारमा उपायूक्त रमेष घोलप की अध्यक्सता में सोमवार को जुमरी तिलिया सहर में पेजल एवम आन समस्याओ को लेका समीक्षा बैठक हुई बैठक में जूमरी तिलिया सहर छेत्र के वाड नमबर 8, 16, 17, 21 वा 24 समेत कई वाड़ियों के पुर्व पारिशत के द्वारा वाटर सप्लाई को लेका सवी समस्याव से उपायुक्त को अउगत करा गया उपायुक्त ने करेपलक पताधिकारी वा सायक अवियंतक और निर्देशित करते हुए कहा कि वाटर सप्लाई सुचार रूप से करना सुनिश्चित करे गंभीर मरीजों की जान बचाने में संजीवनी का काम करेगी पलाजमा धनबाद उपायुक्त करोना से संक्रामित गंभीर मरीजों की जान बचाने में पलाजमा धेरेपी संजीवनी का काम करेगी इससे कई लोगों की जान बचाई जा सकती है उपायुक्त उमाद संकर सिंग ने सुमवार को पलाजमा डोनर्स के लिए अपिल जारी करते हुए करेगी जारखंड केंद्रियी बिशुविदयले के समस्याहों को रखा और उसमें सुधार के लिए कई बिंद्रियों पर चार्चाबी की बतादे की केंद्रिय मंत्री ने इन समस्याओं के समधान का आस्वासन भी दिया है कॉंग्रेस किसानों नहीं दलालों की हितासी दिपक परकास क्रिसी सुधार अधिनियम पर कांग्रेस के बिरोध को भाजपा ने किसान बिरोधी बताया है भार्तिय जन्ता पार्टी के पर्देश अध्यक्ष दिपक परकास ने इस अधिनियम का विरोध करने वालों को बिचलियों का हितेसी बताया उन्होंने कहा कांग्रेस ऐसे दल किसानों के नहीं बिचलियों और दलालों के हितेसी है शोमवार को प्रदेश मुख्याले में आयोजीत समयदाता समयलन में दिपक परकास ने कांग्रेस पर तंज कस्ते हुए कहा कि उनके धारना और परदसन में एक भी किसान सामिलित नहीं होता जारखन में अल्प संख्यक कॉलेजों के सभी सेवानिवरित सिक्षको और कर्मियों के नई पेंशन इसकिम का लाब मिलने जा रहा है बता दे कि राची भी स्वविद्याले के अंतरगा छा अल्प संख्यक कॉलेज है दूमका उपचुनाओ को लेकर जामूमो भाजपारेस दूमका उपचुनाओ को लेकर पक्ष बिपक्ष दोनों ही पाटिया रेस हो चुकी है चुनाओ को लेकर जहां सतधा धारी दल द्वाला सिलन्यास एवं उदघाटन का दवरा जारी है वहीं मुक्ष बिपक्ष पार्टी पुन एक बारिया सीट पर काविज होने के लिए जन सभाओ और वैटकों का दवरा प्राराम कर दिया है कोरपती साइबर पपु सही 26 गिरफतार गिरफतार अपरादियों से अभी पुष्ता जारी है साइबर डी एसपी संदीप सुमन समदर्सी ने गुप्त सुचना के अधार पर सोमवार के सुवा कोरपती साइबर अपरादी पपु मंडल को गांडे थाना छेत्रे से दबोचा है ससस्त्र सीमाबल के जवानों ने चलाया स्वक्स्ता अभियान राष्ट्र पिता महात्मा गांधी के 150 वे जियंती समारो के अशर पर सुमवार को जार्खन पुलिस के ससस्त्र सीमाबल 26 वी वाहिनी के जवानों ने सहीद बीर्सा मुंडा की जनम अस्थली उली हात्व गाव में स्वक्स्ता अभियान चलाया निरिक छक रंधिर कुमार के नेतिर्ट में चलाये गए स्वक्स्ता अभ्यान में उप निरिक छक मोहिदर सिंग वा विक्रमजित सहित अन्य अधिकारी वामजवान बड़ी संखाय में समिली थे रांची में भी होगी आतंकवाज से लड़ने वाली एन आईय की सखा केंद्रिये ग्रीह मंत्री अमित सह ने ग्रीह मंत्राले के बरिष्ट अधिकारियों के साथ एक समिक्छा बैठक में राश्ट्रिये जाच एजनसी एन आईय की तीन अतिरिक सखावों को इंफाल, चेनई और रांची में इस्थित करने की मंजूरिदी है बता दे कि एन आईय की अतिरिक सखावों की अस्थापना से एजनसी पहले से अधिक सक्षम बनेगी और अतंकवाद के खिलाप लणने में और भी मजबूती होगी यदि आप चनल पर नहीं हो तो चनल को सब्सक्राइब कर बहुल का बेल आइकन दबाएए आप कोमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं